हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें study I Q I A S Hindi.
नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। खबर है FIFA द्वारा ऑफसाइड निर्णयों के लिए SAOT का उपयोग किया जा रहा है। FIFA विश्व कप 2022 के उद्घाटन मैच में मेजबान Qatar और Ecuador के बीच टूर्नामेंट के पहले गोल को ऑफसाइड के लिए खारिज करने से सिर्फ तीन मिनट में ही निर्णय सुना दिया गया। FIFA की बिल्कुल नई Semi-Automated Offside Technology यानी SAOT इस त्वरित निर्णय के लिए जिम्मेदार थी, जबकि वीडियो सहायक रेफरी यानी VAR तकनीकी की मदद से इस तरह के करीब निर्णयों का निपटारा आधुनिक football में काफी हद तक आम है। SAOT के अंतर्गत दो डेटा सेट लगे होते हैं, बॉल के अंदर सेंसर और दूसरा मौजूदा टेक्निकिंग उपकरण जो कि VAR प्रणाली का ही हिस्सा है। जब भी गेंद को हिट किया जाता है, डेटा वास्तविक समय में 500 फ्रेम प्रति सेकंड की दर से खेल के मैदान के चारों ओर स्थापित एंटीना के नेटवर्क पर भेजा जाता है। इसके अलावा टर्फ के चारों ओर 12 हॉक आई कैमरे लगाए गए हैं जो गेंद और खिलाड़ियों दोनों को कवर करते हैं। साथ ही मानव शरीर के 29 अलग-अलग बिंदुओं पर भी नजर रखी जाती है। इसके अलावा बॉल सेंसर और हॉक आई से डेटा को सिंक्रोनाइज करने के लिए प्रेसिजन टाइम प्रोटोकॉल क्लॉक का उपयोग किया जा सकता है, जिससे एक सेकंड के 10 लाखवें हिस्से तक सटीकता कम हो जाएगी। इस प्रकार बॉल सेंसर और हॉक आई कैमरा का एक साथ आना SAOT को मजबूरी से, मजबूती से परिभाषित करता है। इस टेक्नोलॉजी के बारे में FIFA का कहना है कि यह अत्यधिक सटीक और त्वरित निर्णय लेने में मदद करता है। ये दो डेटा सेट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करते हैं जो मैच अधिकारियों को ऑफसाइड के बारे में स्वचालित अलर्ट भेजते हैं। आपको बता दें, इस इन बॉल डिवाइस उपकरण को काइनेक्सॉन, जो कि एक जर्मन कंपनी है, ने डिजाइन किया है। अतः सवाल उठता है कि क्या इसमें मानवीय हस्तक्षेप है? तो आपको बता दें कि FIFA ने यह पहले ही स्पष्ट कर दिया है कि SAOT केवल एक पुष्टिकारक उपकरण है, जिसमें अंतिम निर्णय हमेशा मैच अधिकारी का ही होता है।